Hello friends, welcome to my channel. आज हम बात करने वाले हैं जी पावर के बारे में और इस पर मेरा ये सेकंड वीडियो है। इसके पहले मैंने जो वीडियो बनाया था उसके बारे में भी थोड़ा मैं आपको आज डिस्कस करके बताऊंगा कि वो कौन से प्राइस पे था और आज जो प्राइस चल रहा है उसका प्राइस क्या चल रहा है, ठीक है। तो दोनों चीज़ें कंपेयर करेंगे और प्लस जो नए व्यूअर है उनके लिए मैं ये थोड़ा बहुत और डिटेल दिखा देता हूँ, क्योंकि वो वीडियो में जो डेटा डिटेल अवेलेबल नहीं था और जो स्टार्टिंग से जैसे बता रहा हूँ उतना वो डिटेल थोड़े बहुत सेम हो सकते हैं जो पुराने व्यूअर है उनके लिए, ठीक है। तो यहाँ पर मैं कंप्लीट डिटेल देना चाहूँगा, तो इसके बारे में पहले ये विकीपीडिया थोड़ा देख लो, फिर उसके बाद हम इसका कंपनी डिटेल देखेंगे, इसके प्रोडक्ट कैसे है, सर्विसेज क्या है, फिर उसके बाद हम उसके शेयर के बारे में बात करेंगे, ठीक है। तो यहाँ पर देख लो, G power is a American energy technology company है। तो अमेरिकन कंपनी है, ये दिमाग में डाल लो कि ये इंडियन कंपनी नहीं है, और own by General Electric in 2018 के अंदर, ठीक है। 2018 में जनरल इलेक्ट्रिक ने इसको ख़रीदा है जी पावर को, और General Electric power plant produce one third, तो जनरल इलेक्ट्रिक इसका पेरेंट ऑर्गेनाइजेशन है और वो वन थर्ड पावर जनरेट करता है या पावर प्रोड्यूस करता है, ठीक है। और वन थर्ड मतलब होता है थर्टी थ्री परसेंट, समझ लो thirty three point thirty three percent ये वर्ल्ड में से जो पावर यूज़ होता है, पावर प्रोड्यूस होता है, तो उसमें से वन थर्ड ये कंपनी प्रोड्यूस करती है। तो बहुत बड़ा आ, काम है इसका, ठीक है, जनरल इलेक्ट्रिक का, और उसके अंडर में ये कंपनी है जी पावर, ठीक है। और यहाँ पर इसके की पीपल कौन बताए ये देख लो, स्कॉट स्ट्राजिक, और ये सीईओ है, और नाम से ही पता चल रहा है ये अमेरिकन है, और हेडक्वार्टर अमेरिकन हो या विदेशी है, यहाँ पे इंडियन नहीं है, और हेडक्वार्टर इसका बाहर ही है, अपने कंट्री के बाहर है, तो विदेशी है, फॉरेन के लोग हैं। और यहाँ पे अटलांटा जॉर्जिया यूनाइटेड स्टेट यहाँ पर इसके हेडक्वार्टर्स है, ठीक है। तो ये कम्प्लीटली ये बाहर की कंपनी है और फाउंडेड 2008 में ये फाउंडेड है, ठीक है। और इसकी कुछ सब्सिडरीज बताई है जिसका नाम यहाँ पे बताया हुआ है, ठीक है। अभी मैं इसको आपको इसका वेबसाइट दिखा देता हूँ। वेबसाइट पे थोड़ा बहुत और डिटेल ले लेंगे हम थोड़े जल्दी में, तो जिससे आपको ज़्यादा टाइम ना लगे, ठीक है। तो थोड़ा डिटेल दे देता हूँ जिससे आपको आइडिया आ जाए कि इसकी सर्विसेज किस तरीके की है, ठीक है। और तो ये देखो, we are G power, G gas power बनाती है ये, और जी स्टीम पावर भी बनाती है, जी हिताची न्यूक्लियर एनर्जी भी बनाता है, और जी पावर कन, कन्वर्शन भी करता है, और जी एनर्जी कंसल्टिंग भी करता है। तो हर एक का अलग-अलग है। तो जी पावर गैस पावर में क्या करता है, world class portfolio of gas power system and service utilize a century long expertise and has expanded across the entire plant. ठीक है, तो वर्ल्ड क्लास ये portfolio है गैस पावर के अंदर भी, और स्टीम पावर, स्टीम से भी पावर ये जनरेट करते हैं। तो G steam power offer a broad portfolio of technologies and service services predominantly predominantly for a nuclear and coal power. ठीक है, plants helping customer deliver reliable power as the transition to a lower carbon future. तो कार्बन कम जनरेट करने के लिए steam G steam power use करते हैं। और जी हिताची न्यूक्लियर एनर्जी, तो ये न्यूक्लियर वर्ल्ड इट इज़, ये क्या है, is a world leader in a new plant technology fuel and services के अंदर। ठीक है, तो न्यूक्लियर पे भी बनाते हैं। और ये कन्वर्ज कन्वर्जन का भी बताया इन्होंने, जी पावर कन्वर्जन, जो जिसमें designing and delivering advance power conversion technology that evolve today's industrial processes for a cleaner more productive future. ठीक है, तो और यहाँ पे इनके पास इस तरीके के एडवांस टेक्नोलॉजीज़ है और डिज़ाइनिंग है जो बहुत अच्छा प्रोफेशनली ये सारी चीज़ें करती है। ठीक है, और जी एनर्जी कंसल्टिंग, तो G power system experts solving the world's toughest technical and economic problems. ठीक है, तो प्रॉब्लम ये सॉल्व करता है इकोनॉमिक और, तो मतलब इसका मतलब है कि और इनकी चीज़ें थोड़ी सस्ती भी होंगी और अच्छा भी चीज़ें ये प्रोवाइड करते हैं या इनकी सर्विसेज देते, टेक्नोलॉजी देते हैं, enabling technology integrated and shaping the energy transition. ठीक है, तो ऐसा बताया है कि इनके पास जो ये कंसल्टिंग का भी काम करते हैं, तो जी पावर सिस्टम्स एक्सपर्ट्स है इसमें कि सॉल्व में सॉल्व करते हैं ये सारे वर्ल्ड के जो toughest technical and economical economic problem वो ये सॉल्व करते हैं विद टेक्नोलॉजी और इसके थ्रू। ठीक है, एनर्जी के थ्रू। ठीक है, तो मतलब ये उनको प्रोवाइड करके, ये सर्विसेज प्रोवाइड करके उनका प्रॉब्लम सॉल्व करते हैं। तो यहाँ पे वेबसाइट पे आपको दिखा दिया और आप जैसे ही इस पे क्लिक करोगे तो और ज़्यादा डिटेल आपके सामने आ जाएगा। तो आपकी मर्ज़ी है, जितना पढ़ना है पढ़ सकते हो, लेकिन अगर इन्वेस्टमेंट करना है तो कंप्लीट डिटेल पढ़ना चाहिए, लेना चाहिए। ठीक है, तो मैं आपको थोड़ा बहुत यहाँ पे आइडिया दे रहा हूँ। तो बाकी हम अभी इसका शेयर देखेंगे, तो शेयर कैसा है ये पहले हम देख लेते हैं।
तो यहाँ हम देख रहे हैं कि इसका जो जी पावर का शेयर बता रहा है, इसका प्राइस चल रहा है 178 और ये आज के दिन यानी 11 फरवरी को ये साढ़े छः परसेंट तक गिर चुका है। N S C B S C पे दोनों पे ये शेयर अवेलेबल है और आ, और ये आज ही के दिन इसने बावन वीक लो मारा है, 171 तक ये गया था, मतलब ज़बरदस्त इसने लॉस दिया है लोगों को, ठीक है। तो इसके पीछे की वजह जानेंगे और ये मैंने कब लिया था और उसमें क्या प्राइस है, वो टाइम पे जब मैंने लोगों को बताया था इसके बारे में तब वो प्राइस क्या था, फिर क्या सडनली क्या चेंजेस आ जाते हैं, तो सारी चीज़ें हम डिस्कस करेंगे, ठीक है। तो यहाँ पे अभी इसका हाई तो 372 का था और लो 171, मतलब लगभग ये देखो आधे से भी, मतलब ये डबल था समझ लो, तो ज़्यादा गिरा है, आधे से भी ज़्यादा गिर चुका है ये। तो फ़िलहाल एक साल के अंदर बहुत गिरा है शेयर, अभी उसको कवर करने के लिए 100 परसेंट देना पड़ेगा, ठीक है। और यहाँ पे स्वॉट एनालाइज कर लेते हैं तो स्वॉट में इसका कंपनी विद लो डेप्ट बता रहा है, तो कंपनी पे कर्जा बहुत कम है और ये स्ट्रेंथ है इसमें। और तेरह वीकनेसेस है जिसमें से इसने जो वीकनेस सबसे टॉप पे बता रहा है उसका बावन वीक लो है, तो ये लो पे चल रहा है, बहुत लो पे है, तो वीकनेसेस है ऑलरेडी ये थोड़ा बहुत हाई के आसपास होना चाहिए, मतलब शेयर में अच्छा स्ट्रांग है ऐसा माना जा सकता है, ठीक है। अपॉर्चुनिटी में इसका पी सस्ता है ऐसा बता रहा है और ऑलरेडी यहाँ पे पी शो नहीं कर रहा है, तो पी हम देखेंगे, कहीं और बताता होगा तो मैं आपको डिटेल दे दूंगा। तो ऑलरेडी पी शो नहीं कर रहा है, मतलब ये लॉस में है, ठीक है। और यहाँ पे थ्रेट, यहाँ पे देख लो दो थ्रेट है और large swing between profit and loss, तो रेड फ्लैग भी आया है इसमें। और large swing between profit and loss, जब प्रॉफिट से डायरेक्ट लॉस में ये गई है कंपनी, ऐसा यहाँ पे ये इनका कहना है। तो ये भी हम फाइनेंशियल इसके कंप्लीट देखने के बाद हम पूरा कंप्लीट देखेंगे, ठीक है। और यहाँ पे ओवरव्यू में देखे तो ग्यारह सौ ninety nine, one thousand one hundred ninety nine का यहाँ पे मार्केट कैपिटल है, मतलब लगभग 1200 करोड़ की कंपनी है अभी इसका मार्केट कैपिटल, ठीक है। और डिविडेंड ये देती है कंपनी, तो डिविडेंड देती है मतलब थोड़ा बहुत प्रॉफिट करने वाली ही कंपनियां डिविडेंड देती है। डिलीवरी इसकी उठाई जा रही है, देखो 56 परसेंट तक लोग इसकी डिलीवरी उठा रही है शेयर की। फेस वैल्यू 10 का है, पीबी भी स्ट्रांग है, अच्छा है। और बाकी सेक्टर पी से तो इसका पी तो कुछ दिखाई नहीं दे रहा है, ठीक है। तो यहाँ पे अभी इसका एडवांस चार्ट देख लेते हैं। अभी एडवांस चार्ट से हम अभी कंप्लीट इसका एनालाइज करेंगे, ठीक है। तो एक साल का यहाँ पे चार्ट देखते हैं। तो एक साल में शेयर देखो, प्राइस था इसका टू सेवेंटी एट का लो से इसने अप फिर डाउन गया, फिर अप गया, फिर थोड़ा डाउन आया, फिर यहाँ पे अप गया, फिर अप जाते गया, ठीक है। और इसने हाई बना दिया वो 372 वाला, ठीक है। फिर 372 का हाई बनाने के बाद फिर ये शेयर थोड़ा डाउन आया, फिर थोड़ा अप डाउन करके एक बार डिविडेंड दिया, एक रुपया पर शेयर के पीछे डिविडेंड मिला। उसके बाद शेयर थोड़ा डाउन साइड ही भागने लगा, थोड़ा अप फिर डाउन, थोड़ा अप जाके फिर डाउन साइड आया, फिर इस तरीके से डाउन ही आ गया। तो उसका ट्रेंड डाउनवर्ड ही नज़र आ रहा था इसके हाई के बाद, ठीक है। हाई इसने कब मारा था ये 22 जून को, फिर जून के बाद इसका डाउन साइड थोड़ा चालू हो गया, ठीक है। और पाँच साल की बात करेंगे तो पाँच साल में कंपनी का देखो ये फाइव एटी टू से कंपनी का प्राइस चालू होता है और हाई जाता है इसका वन थाउज़ेंड फोर्टी फोर का, वन थाउज़ेंड फोर फोर, मतलब ज़बरदस्त ये हाई बनाता है। कितने रुपए से ये फाइव एटी टू से, मतलब 500 से ये डबल ही हो जाता है। ये पकड़ के चलो कि ये 500 से डबल हो गया, उसके बाद ये डाउन आ गया, ठीक है। पाँच साल की बात है ये, तो एक साल के अंदर ये डबल कर देता है, फिर यहाँ पे थोड़ा डाउन साइड लेता है, फिर वहाँ से फिर डाउन साइड डाउन साइड करते करते पाँच साल के अंदर ये गिर जाता है। देखो कहाँ से फिर कहाँ आ गया, मतलब लगभग देखो पाँच साल के अंदर हज़ार रुपये का शेयर अभी वन सेवेंटी एट तक मिल रहा है। और यहाँ पे मैक्स में यहाँ पे देखेंगे तो देखो प्राइस ये 2000 के टाइम का बता रहा है, तो पच्चीस रुपये का शेयर था, सत्रह अठारह भी गया था, पंद्रह सोलह सत्रह पंद्रह भी दिख रहा है यहाँ पे। तो वहाँ से ये शेयर भागा है देखो, और इसने बनाए थे वही बारह सौ का हाई बनाया था, ठीक है। तो छः सात साल में पच पंद्रह रुपये का बारह सौ तक इसने हाई बना के अच्छा खासा रिटर्न देने के बाद फिर देखो कितनी तेज़ी से गिरा। और ये कब गिरा है, ये मंदी में गिरा है, ठीक है। दिसंबर गया, फिर ये जो 2008 में मंदी आई थी, क्रैश आया था, बिग क्रैश आया था, तो उसके वजह से ये गिरा। तो उसके बाद थोड़ा फिर संभला, देखो फिर ऊपर आया था इसका, फिर वो टाइम पे प्राइस हो गया था कितना, लगभग 210 तक गया आया था, ठीक है। बहुत पैसा लोगों का यहाँ पे डूब गया। फिर उसके बाद ये फिर ऊपर आया, नौ सौ रुपये तक ये आ गया था, एट नाइन नाइन। फिर उसके बाद ये डाउन आया, फिर एक रेंज में चलने लगा, फिर अप गया। तो इसने अप एंड डाउन बहुत दिखाया है इसके इन्वेस्टर्स को, ठीक है। और फिलहाल ये 1200 का तो हाई आया नहीं अभी तक।
तो मैक्स में इसने बहुत चढ़ाव और उतार दिखाए हैं ये शेयर में। तो इसमें यही नज़र आ रहा है कि फ़िलहाल तो अप डाउन बहुत है कंटिन्यूसली कुछ साल से, लेकिन उसके पहले बहुत अच्छा था। तो इसके पीछे की वजह भी हम जानेंगे, तो क्या हो सकती है वजह, तो सारी चीज़ें हम यहाँ पे डिटेल में देखेंगे, ठीक है। तो इसलिए चैनल को सब्सक्राइब करके रखो क्योंकि कंप्लीट डिटेल यहाँ पे मिलेगी आपको। और यहाँ पे परफॉर्मेंस देखो, वन वीक का तो ख़राब है, छब्बीस परसेंट गिरा है। और मैं बता दूँ ये जस्ट ये एक ही वीक के अंदर एक दिन, ये कल या परसों ये ज़बरदस्त बीस परसेंट का लोअर सर्किट दिया था और आज ये पाँच छः परसेंट का, मतलब एक हफ्ते के अंदर ही ये इसने छब्बीस परसेंट तो लॉस कराया है लोगों का, क्योंकि एक दिन में बीस परसेंट गिरा और उसके दिन नेक्स्ट डे पाँच दस भी परसेंट गिर जाता है तो बीस तीस परसेंट तो एक हफ्ते के अंदर ही ये गायब करता है, दो दिन में गायब कर देता है आपके प्रॉफिट का, ठीक है। और अगर आपको मतलब प्रॉफिट कमाने के लिए टाइम लगता है, लेकिन लॉस करने के लिए देखो कितना ईजीली तुरंत हो जाता है। यही Share Market है। और लॉस से प्रॉफिट भी करना, मतलब अगर लॉस, लोग सोचते कि लॉस से प्रॉफिट करना है, मतलब उसको शॉर्ट करके ही करना है, मतलब शेयर गिरेगा तो बेच के चलना है, तो तभी भी लोगों को लॉस हो सकता है, क्योंकि Share Market में कभी भी कुछ भी हो सकता है, तुरंत वो भागना भी चालू कर सकता है। तो बहुत रिस्की होता है, इतना इजीली नहीं है, इसलिए हर कोई नहीं कमा पाता Share Market से। और ये सारी चीज़ें देख के ही भाग जाते हैं, आधे लोग तो भाग ही जाते हैं, आधे से क्या एटी परसेंट तो लोग भाग ही जाते हैं इसमें से, ठीक है। और कुछ लोग होल्ड करके बैठे रहते हैं, जो होगा वो देखा जाएगा करके चलता रहता है। और एक महीने का भी रिटर्न ख़राब है, तीन महीने का रिटर्न देखो छत्तीस परसेंट का है, लॉस है। और वाई टी डी देखो तो मतलब ये जनवरी का रिटर्न है ट्वेंटी नाइन परसेंट जनवरी से अभी तक, और एक साल का रिटर्न भी ख़राब ही है थर्टी सिक्स परसेंट, और तीन साल का रिटर्न सेवेंटी फाइव परसेंट गिरा हुआ है, ठीक है। तो बहुत ज़बरदस्त शेयर गिरा है ये। और यहाँ पे एक न्यूज़ है ग्यारह फरवरी, यानी आज ही के दिन का ये न्यूज़ है, जिसका ये एक्सपेक्टेशन के वजह से शेयर गिरा है, ये मेरा कहना है, मेरा अंदाज़ा है, और यही हो सकता है क्योंकि मार्केट में ये खबर लोगों को पहले भी मिल जाती है कि इसके रिज़ल्ट्स कैसे आने वाले हैं। तो ये कल गिरा था, दस फरवरी को भी बीस परसेंट गिरा था और आज पाँच छः परसेंट गिरा है। तो यही रीज़न होता है कि इसका जो प्रॉफिट है, सेल्स है, वो थर्टी परसेंट या थर्टी वन परसेंट से डाउन आया, मतलब कंपनी का ये सेवन फाइव सेवन करोड़ का इस सेल हुआ है सिर्फ, ठीक है, सात सौ सत्तावन करोड़ का सेल किया है कंपनी ने, तो ये ख़राब है और सेल्स डाउन हुआ है, इस वजह से शेयर गिरा हुआ है, ठीक है। और यहाँ पे बाकी सब पुराना न्यूज़ है।
ठीक है। और यहाँ पे कुछ एक न्यूज़ है, लेकिन प्रमोटर ये G steam power intend to reduce stake in G power India, तो ये इंटरनल न्यूज़ है इसके बारे में। और यहाँ पे इसकी जनता या इसके बारे में क्या बता रही है, सिक्सटी थ्री परसेंट लोग बोल रहे हैं इसको बाय कर सकते हो, ठीक है। और यहाँ पे अंदर के इंसाइडर ट्रांजैक्शंस होते हैं, किसने क्या ख़रीदा और क्या बेचा, तो ये फॉरेनर्स के लोग हैं, ठीक है। प्रमोटर कौन है और ये सारी चीज़ें इसके बारे में डिटेल है। और इसका फाइनेंशियल्स यहाँ पे थोड़ा शॉर्ट में देखेंगे, फिर इसका हम फुल डिटेल में भी देखेंगे। तो यहाँ पे शॉर्ट में ही अंदाज़ा लगा लो कि ये कंपनी का मतलब फाइनेंशियल कैसा होगा। तो रिवेन्यू इसका देखो दो हज़ार सत्रह में लगभग एक हज़ार नौ सौ one thousand nine hundred ninety three crore का था। उसके बाद ये डाउन आया एक हज़ार तीन सौ सैंतीस, ठीक है, one thousand three hundred thirty seven crore का हुआ। तो डाउन आया 2018 में, फिर बढ़ना चालू हुआ। 2019 में अच्छा सेल्स हुआ one thousand nine hundred two crore. फिर बाद में 2020 में two thousand four hundred forty five crore, फिर बाद में 2021 में three thousand three hundred forty three crore. तो सेल कंटिन्यूसली बढ़ा हुआ नज़र आ रहा है। और यहाँ पे इसका प्रॉफिटेबिलिटी देखेंगे तो प्रॉफिट, नेट प्रॉफिट स्टार्टिंग में देखो 2017 में लॉस था, दो करोड़ का लॉस था, फिर 26 करोड़ का प्रॉफिट हुआ 2018 में, और 2019 में इसको 75 करोड़ का प्रॉफिट हुआ। फिर बाद में यहाँ पे 2020 में 84 करोड़ का अभी, और 2021 में अभी 70 करोड़ का प्रॉफिट हुआ है। तो प्रॉफिट तो दिख रहा है कंपनी में। और यहाँ पे ये इसका शेयर होल्डिंग पैटर्न है, जिसमें बताया है कि सबसे ज़्यादा इसका जो शेयर होल्डिंग है वो प्रमोटर के पास है, 68-69% तक तो प्रमोटर के पास है। सबसे बेस्ट होता है कि प्रमोटर के पास ज़्यादा से ज़्यादा शेयर हो, क्योंकि प्रमोटर को ही अंदर की खबर पता होती है कि कंपनी में क्या चल रहा है। अगर कंपनी से प्रमोटर भागना चालू कर दिए देते हैं तो इसका मतलब समझ लो कि कुछ ना कुछ गड़बड़ है जो इन्वेस्टर को नहीं दिख रहा है, ठीक है, क्योंकि उनको भी कमाना ही रहता है। अगर उनका जितना स्टेक होगा तो उस हिसाब से, या उनकी जितनी शेयर होल्डिंग होगी उस हिसाब से उनकी नेटवर्थ भी बहुत अच्छी हो जाएगी। तो प्रमोटर ही भागेंगे मतलब उसमें कुछ ना कुछ गड़बड़ होता है। तो अच्छा खासा इनका है होल्डिंग। उसके बाद पब्लिक का भी बहुत अच्छा इसमें इन्वेस्टमेंट है, अठारह परसेंट तो पब्लिक होल्ड करती है, सबसे अच्छी बात है। बारह परसेंट डी आईज मतलब जो बड़े इन्वेस्टर्स है इंडिया के, वो इन्वेस्ट करते हैं इसमें, होल्डिंग करते हैं। और फॉरेन के जो इन्वेस्टर्स है एफ I S, उनको भी इंटरेस्ट रहेगा ही।
और उसमें ये एक परसेंट का होल्डिंग रखते हैं। तो सबका है इसमें होल्डिंग। और म्यूचुअल फंड देखो, पाँच म्यूचुअल फंड है जिसमें से दो म्यूचुअल फंड चले गए हैं, ऐसा बता रहे हैं रिसेंटली, लेकिन फ़िलहाल अभी भी पाँच पर पाँच है म्यूचुअल फंड और रिसेंटली दो चले गए हैं, ठीक है। और एफ आई एस सत्ताईस है और रिसेंटली चार एफ आई एस बढ़े हैं, तो फॉरेन के इन्वेस्टर्स इसमें बढ़ रहे हैं, तो अच्छी बात है, ठीक है। तो यहाँ पर जो डिटेल है वो मैंने आपको दिखा दिया है। अभी इसका थोड़ा फाइनेंशियल देखेंगे जिसके बारे में डिटेल्स में थोड़ा स्टडी करेंगे, ठीक है। तो चलो देखते हैं इसके फाइनेंशियल्स। यहाँ पे स्क्रीनर पे अभी हम इसका फाइनेंशियल देखेंगे और यहाँ पे फुल डिटेल में होता है। और तो यहाँ पर पहले सबसे पहले इसका प्रॉज एंड कॉन्स देखेंगे, उसके बाद उसके फाइनेंशियल्स देखेंगे, ठीक है। तो प्रॉज एंड कॉन्स, पॉजिटिव और नेगेटिव चीज़ें होती है। तो प्रॉज में पॉजिटिव क्या है कि company has been maintaining healthy dividend pay out, तो डिविडेंड अच्छा देते आ रही है कंपनी, तो ये मेंटेन रखा है कंपनी ने 26% का तो डिविडेंड ये देती है, ये बहुत अच्छी बात होती है, ठीक है। और कॉन्स में इसमें क्या बताया कि company has low interest coverage ratio. तो जो नए व्यूअर है और जिनको ये चीज़ नहीं पता रहेगी तो ये मैं फिर से एक्सप्लेन करूँगा, और जो कंटिन्यूसली मेरे वीडियो देखते हैं तो उनको ये पता चल गया होगा कि ये क्या, कौन से बारे में ये है, ठीक है, ये पॉइंट मतलब क्या। और company has low return on equity of 10.30% for last three years. तो तीन साल से इसका जो रिटर्न है बहुत ख़राब है इक्विटी के ऊपर जो ये रिटर्न कमा रही है, तो दस दस साढ़े दस परसेंट का रिटर्न कर रही है, तो लो है, इससे ज़्यादा होना चाहिए, ठीक है। और earning include an other income of forty crore rupees, तो फोर्टी करोड़ का अदर इनकम है, तो ये कॉन्स ख़राब बता रहा है, मतलब ज़्यादा से ज़्यादा ही कंपनी से आना चाहिए, ठीक है। और company has high debtors 241 days का, तो कंपनी के जो डेटर्स है वो टाइम टू टाइम पेमेंट नहीं करते, इतने दिन होने के बावजूद भी उनको पेमेंट नहीं होता, तो ये एवरेज डेज़ होते हैं, तो प्रॉपरली उनका पेमेंट उनको रिसीव नहीं होता है, ठीक है, जो भी इन ये सेल्स या सर्विसेज देते हैं उसके बाद। और यहाँ पर अभी इसका क्वार्टरली रिजल्ट देखेंगे, जिसमें मार्च 2019 से बताया गया दिसंबर 2021 तक, तो 345 का इसमें सेल्स है स्टार्टिंग में 2019 के मार्च में, फिर उसके बाद थोड़ा बढ़ते गया सेल्स, बीच में थोड़ा घट गया था, फिर उसके बाद भी बढ़ बढ़ना चालू हुआ, ठीक है, फिर फिर से डाउन साइड हुआ। देखो ये शेयर में अप डाउन अप डाउन दिखा है और अभी साढ़े सात सौ करोड़ का सेल किया है इसने, ठीक है। और उसी मुकाबले में एक्सपेंसेस भी बहुत है कंपनी का, खर्चा भी देखो इस बार ये दिसंबर में देख लो कितना सेवन फिफ्टी का तो उन्होंने एक्सपेंस ही किया है, तो बचा क्या प्रॉफिट सात करोड़ का ऑपरेटिंग प्रॉफिट। उसमें से भी बहुत सारी चीज़ें माइनस होती है, ठीक है, प्लस माइनस होने के बाद चीज़ें फिर यहाँ पे और प्रॉफिट आप बिफोर टैक्स इतना आता है, मतलब ये कंपनी ने ये क्वार्टर में तो लॉस किया है, ये नज़र आ रहा है, ठीक है। तो नेट प्रॉफिट मतलब चौंतीस करोड़ का लॉस, तो प्रॉफिट तो कुछ हुआ नहीं है कंपनी ने इसलिए, और ये जून क्वार्टर में भी सेम हुआ था, इस वजह से शेयर थोड़ा डाउन है। तो आपको ये आइडिया आ गया कि ये शेयर क्यों डाउन है, तो ये एक रीज़न है। 2021 के जून में इसने लॉस किया था, बट सितंबर में प्रॉफिट किया, फिर इसने लॉस किया, तो थोड़ा बहुत यही रीज़न है। और मोस्ट ऑफ तो मेन रीज़न है कि इनके एक्सपेंसेस भी बहुत होते हैं, ठीक है, और प्रॉफिट बहुत कम बच जाता है। एक परसेंट का प्रॉफिट यहाँ पे उन्होंने बचा लिया ऑपरेटिंग मार्जिन, ठीक है। तो ऐसे कंपनी में तो लॉस होगा ही। और प्रॉफिट एंड लॉस की बात करेंगे तो देखो दो हज़ार टू थाउजेंड फोर्टी वन करोड़ का किया था मार्च 2010 में, ठीक है। तो इतना सेल्स था 2010 में, और अभी जो चल रहा है 2960, ठीक है, 2960 करोड़ का सेल कर रही है। तो फ़िलहाल कंपनी में ज़्यादा ग्रोथ तो नज़र नहीं आ रहा है, ठीक है। तो करंट जो सेल देख रहे हैं हम, तो सेल अच्छा इतना नहीं है, ख़ास नहीं है। और उसके अगेंस्ट में एक्सपेंसेस भी देख लो, अगर आपका सेल इतना हो रहा है तो खर्चा देखो उससे ज़्यादा खर्चा कर रही कंपनी। तीन हज़ार करोड़ का तो खर्चा ही है। पहले तो लगभग ठीक है, खर्चा कम था और प्रॉफिट ज़्यादा बच जाता था, अभी प्रॉफिट ही नहीं बच रहा है कुछ, ठीक है, उल्टा लॉस में जा रही है। तो इस वजह से ये प्रॉब्लम है। और अदर इनकम भी है इनका, ये जो इसके बारे में डिस्कस किया चालीस करोड़ का अदर इनकम है। मेन इनकम ये होना चाहिए, इससे ज़्यादा प्रॉफिट आना चाहिए अदर इनकम से नहीं, ठीक है। ये अदर इनकम तो एक्स्ट्रा इनकम होता है। और नेट प्रॉफिट की बात करेंगे तो देखो 2010 में अच्छा प्रॉफिट किया था 167 करोड़ का, अभी तो 94 करोड़ का तो लॉस कर रही है कंपनी, ठीक है, इस साल। तो कंपनी ने लॉस किया है, ये रीज़न है जिसकी वजह से शेयर गिर रहा है। तो ये ख़राब चीज़ होती है कंपनी के लिए, इस वजह से इस तरीके का परफॉर्मेंस दे रहा है। और यहाँ पे इसका बोरोइंग देखेंगे बैलेंस शीट में, जो मैं इसको बहुत इंपॉर्टेंट समझता हूँ। तो ये भी चीज़ है कि पहले बोरोइंग बहुत कम था कंपनी के पास, मतलब लोन ही नहीं था, कम भी नहीं बोल सकते, ये ज़ीरो ही था। बोरोइंग कुछ भी नहीं लिया था कंपनी ने इतने साल तक, मतलब लगभग नौ साल तक इस, इसका कुछ भी कर्जा नहीं था इस पर। उसके बाद 2020 में थोड़ा कर्जा उठाया इन्होंने, फिर वो थोड़ा बढ़ गया और कर्जा लिया तो और थोड़ा बढ़ गया 453 करोड़ का। और अभी इक्कीस के सितंबर तक ये सात सौ छब्बीस करोड़ का कर्जा हुआ, ठीक है। तो ये कर, लोन है कंपनी पे, उस हिसाब से इतने का लोन है, ठीक है, 726 करोड़ का लोन है और सेल उससे भी ख़राब है, कम है। तो इसीलिए ये पॉइंट है लो इंटरेस्ट कवरेज रेशियो। ये लो इंटरेस्ट कवरेज रेशियो का मतलब है कि सेल कर्जा जितना है उतना ही सेल है या उसी लेवल में सेल इसका हो रहा है और ऑलरेडी कंपनी लॉस करेगी तो इंटरेस्ट कहाँ से भरेगी, तो लॉस करने वाली कंपनी इंटरेस्ट नहीं भर पाएगी, इनको लग रहा है तो इंटरेस्ट कवर कैसे करेगी बैंक। तो इस वजह से ये नेगेटिव पॉइंट में बताया कि लो इंटरेस्ट कवरेज रेशियो है कि इंटरेस्ट कवर नहीं कर सकती इनसे फिर आगे जाके बैंक, तो उनको ये रिस्क है, ठीक है। तो इस वजह से इसका थोड़ा फाइनेंशियल थोड़े ख़राब होने की वजह से रिसेंटली कुछ ख़राब चलने की वजह से ये शेयर गिरा हुआ है, ठीक है। और ये इसके जो भी यहाँ पे डिटेल है ये मैंने आपको फाइनेंशियल्स इसके बता दिए। अभी मैं इस पे फाइनल ओवरव्यू देने वाला हूँ, मेरा फाइनल कॉल देने वाला हूँ, उस पर आपको फिर आपका डिसीज़न लेना है, ठीक है। तो यहाँ हम टिकर टेप पे इसका फाइनल ओवरव्यू देखने वाले हैं और आपको यहाँ पर इसका जो प्राइस देख रहे हो सेम प्राइस हर जगह वही है और इसमें क्या और गिरावट है और कैसा इसका यहाँ पे प्राइस चार्ट में इसमें रिटर्न्स दिखाई देंगे, तो ये सारी चीज़ें हम देख लेंगे। लेकिन मेन चीज़ है कि इसका चेकलिस्ट देख लो, इन्वेस्टमेंट चेकलिस्ट, इसमें डायरेक्ट आपको पता चल जाता है कि ये शेयर लेने लायक है या नहीं है। तो ये इसमें से सिर्फ दो चीज़ें पॉजिटिव है, तीन चीज़ें ख़राब ही है। इंट्रिंसिक वैल्यू इनसफिशिएंट डेटा बता रहा है, ठीक है, और R O E versus F D rate ख़राब है, रिटर्न ऑन इक्विटी बहुत ख़राब है इसमें, इससे अच्छा एफडी में आपको रिटर्न मिल जाते हैं। और डिविडेंड रिटर्न भी ख़राब है, और इतना ख़ास नहीं है इनका कहना है, डिविडेंड देती है बट आगे से ये डिविडेंड नहीं भी दे सकती क्योंकि अगर लॉस करने वाली कंपनी डिविडेंड नहीं देती लॉस करने के बाद, ठीक है। और एंट्री पॉइंट अच्छा है बता रहा है, अभी भी इसमें एंट्री कर सकते हैं क्योंकि जो ट्रेडिंग करते हैं उनके लिए एंट्री पॉइंट ये सही है। और नो रेड फ्लैग है मतलब कंपनी के डूबने के चांसेस नहीं है। तो ये ये दो पॉजिटिव चीज़ें और ये इसमें से ये सबसे पॉजिटिव होता है कि कंपनी जल्दी ये डूबेगी नहीं, और ये एक पॉजिटिव होता है सबसे कि इसमें कोई होगा शेयर में इन्वेस्टेड रहेगा तो इस वजह से वो इसको होल्ड करके चल सकता है आगे, क्योंकि कंपनी में अगर अभी लॉस चल रहा है तो आगे जाके फ्यूचर में प्रॉफिट भी हो सकता है, और जो अभी भाव पे मिल रहा है वो शायद आगे जाके वो भाव ना मिले हमको, उससे और महंगा शेयर मिल जाए। तो ये अभी भी मेरे ख्याल से लगता है कि बाइंग अपॉर्चुनिटी है, लेकिन जिनको लेना है वो ले सकते हैं। और और भी यहाँ पे इसके रिटर्न्स में दिखा देता हूँ, ठीक है। तो यहाँ पर ये वन वीक के रिटर्न्स इसके देख लो, तो वन वीक में देखो 29% ये डाउन है, और वन मंथ में ये थर्टी परसेंट डाउन है और एक साल के अंदर थर्टी सिक्स परसेंट डाउन है और पाँच साल के अंदर ये सेवेंटी टू परसेंट डाउन है। और मैक्स की बात करेंगे तो इसने फोर सिक्सटी वन का रिटर्न दिया है, ठीक है, फोर सिक्सटी वन परसेंट का रिटर्न दिया है। अगर ये कोई दस बीस साल से है तो मतलब चार पाँच गुना ही रिटर्न दिया है। इससे ज़्यादा रिटर्न हो सकता है, लेकिन ये अभी जो प्राइस चल रहा है उस हिसाब से बताया उन्होंने जो ये प्राइस चल रहा है, क्योंकि ग्यारह सौ बारह सौ का जब प्राइस आया था तब ये कई गुना हो गया था, तो ये परसेंटेज भी उसके सामने कम नज़र आएगा क्योंकि उतना वो था। बट अभी जो प्राइस बारह सौ से भी कम हो गया उस वजह से ये रिटर्न्स भी कम हो गए, ठीक है। और एसआईपी करने वाले को सिक्सटी थ्री, सिक्सटी फोर परसेंट का लॉस होता, मतलब कोई भी करो किसी को भी लॉस ही होता, लेकिन जो सबसे पुराने इन्वेस्टर थे उनको ही प्रॉफिट हुआ है ये शेयर में। तो फ़िलहाल रिस्की है, रिस्क तो है शेयर में क्योंकि लॉस कर रही है कंपनी, लेकिन कंपनी अच्छी है, इसका बैकग्राउंड अच्छा है, तो कोई इसमें रिस्क ले सकते हैं और जहाँ रिस्क है वहाँ पर ज़्यादा प्रॉफिट भी ज़्यादा ही हो सकता है, ठीक है। और मैं आपको ये बता दूँ कि मैंने जो पहला वीडियो बनाया था इस पर वो कौन से प्राइस पे था और तभी इसमें क्या भाव था, वो सारी चीज़ें मैं आपको दिखा देता हूँ, ठीक है। तो ये है वो वीडियो जो पच्चीस नवंबर का है, तो लगभग ये दो ढाई महीने पहले डाला था, लेकिन उसके बाद ये बीच में अप डाउन आया होगा और उसके बाद ये आया भी था, फिर उसके बाद ये डाउन साइड आया है और ये दो तीन दिन के अंदर, ये दो दिन में ही ये शेयर बहुत ज़बरदस्त गिरा है। अगर आप देखोगे तो छब्बीस सत्ताईस परसेंट तो जस्ट दो दिन के अंदर ही गिरा है ये प्राइस से, ठीक है। ये प्राइस से ये दो दिन में ही गिरा है, नहीं तो ये अभी तक ये ऊपर था और ऑलरेडी मार्केट अप डाउन बहुत हो रहा है ये वीक के अंदर, तो ये रीज़न है। और प्लस इसका रिज़ल्ट जो ख़राब आए उसकी वजह से शेयर बहुत ज़बरदस्त गिर चुका है। तो यही चीज़ होती है को मार्केट में क्या कब क्या हो जाए कैसे हो जाए ये किसी को नहीं पता होता है, इसीलिए सोच समझ के पैसा लगाना चाहिए और लिमिटेड लगाना चाहिए। ऐसा भी नहीं हो कि एकदम से ज़्यादा जितनी आपकी कैपिट कैपेसिटी है या आपके पास जितना कैपिटल है एक ही शेयर में डाल दो, तो थोड़ा थोड़ा यही रीज़न की वजह से डिवाइड करना पड़ता है, डाइवर्सिफाइड करना पड़ता है, नहीं तो आपको बहुत भारी पड़ सकता है, ठीक है। तो यही रीज़न होता है, तो ये समझना चाहिए। देखो यहाँ पर मैं आपको थोड़ा इसका प्ले करके मार्केट कैपिटल वो टाइम पे कितना था वो बता देता हूँ। तो कंपनी का मार्केट कैपिटल ये देखो 1642 करोड़ का यहाँ पे मार्केट कैपिटल नज़र आता है। और वो आज के दिन में कितना है देख लो, तो आज के दिन में इसका जो मार्केट कैपिटल है लगभग यहाँ पे मार्केट कैपिटल दिखा रहा है कि ये 1280 करोड़ का अभी मार्केट कैपिटल चल रहा है, यानी कि इसका मार्केट कैपिटल गिर गया। तो 1600 से 1200 हो गया, मतलब 400 करोड़ तो कहाँ गायब हुए तो ये लॉस में गायब हो गए। तो लॉस जो हुआ, कंपनी का प्राइस जो गिरा, तो उसकी वजह से मार्केट कैपिटल भी उसका कम ही नज़र आएगा, ठीक है। प्राइस जितना गिरेगा और प्राइस जितना बढ़ेगा उतना उसका मार्केट कैपिटल भी ज़्यादा हो, होता हुआ नज़र आएगा। और ये वोलेटाइल है निफ्टी के, और निफ्टी से 2.73x ये वोलेटाइल है, मतलब उतने गुना ये वोलेटाइल करता है, तो वोलेटिलिटी है ये शेयर में। और फ़िलहाल अभी तो ये ख़राब परफॉर्म किया है, फ्यूचर में ये अच्छा भी कर सकता है और इस इस उम्मीद पे आप रह सकते हो, ठीक है, कि शेयर ने अगर फ्यूचर में अच्छा रिटर्न दे दिया और अच्छा इसका फाइनेंशियल हो गया, प्रॉफिट कर लिया, तो कंपनी अच्छे कहाँ से कहाँ जाएगी। लेकिन इसके पास जो बिज़नेस है, काम है, बहुत अच्छा है और अच्छा खासा एक्सपीरियंस है। जस्ट इनके एक्सपेंसेस इनको कंट्रोल करने चाहिए और कुछ ना कुछ अच्छी स्ट्रैटेजी यूज़ करनी चाहिए जिससे कंपनी और प्रॉफिट करे, ठीक है। फ़िलहाल अभी और इसमें थोड़ा सा ख़राबी आ गई है, बट ख़राब जब कंपनी के ख़राब दिन होते हैं तभी लोगों को अच्छा मौका मिलता है कि अच्छे शेयर्स लेने के लिए। उसके बाद वो शेयर बाद में अच्छे भाव पे नहीं मिलते, मतलब ये भाव बाद में जल्दी आता नहीं है और ये टाइम पे जो रहते हैं फिर उसके बाद उनको ज़बरदस्त प्रॉफिट होता है। बट इसके फाइनेंशियल देखते रहना पड़ता है। अगर जो लॉन्ग टर्म के इन्वेस्टर्स बनना चाहते हैं या उनमें लॉन्ग टर्म करना चाहते हैं तो कभी भी अपने इन्वेस्टमेंट को वॉच करने का, देखने का, और सबसे इजी है कि मेरे चैनल को सब्सक्राइब करके रखो। गाइड करने के लिए मैं ऑलवेज़ आपके लिए रेडी हूँ, ठीक है। तो आपको इन्फॉर्मेशन अच्छी लगी है तो आप ये चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हो। और और इसमें जो टारगेट मैं पकड़ के चल रहा हूँ यहाँ से सेवेंटी परसेंट तो इजीली आने के चांसेस है। अगर कोई रिस्क लेता है तो सेवेंटी परसेंट के इसमें अप मूव में देख के चल रहा हूँ और वो मेरा पर्सनल व्यू है क्योंकि इसमें मैं खुद इन्वेस्टेड हूँ और ये जिस तरीके से गिरा है उस हिसाब से मैं इसमें उतनी एक्सपेक्टेशन पकड़ के चल रहा हूँ, ठीक है। बाकी आपकी मर्ज़ी, आपको इन्वेस्ट करना है तो आप इन्वेस्ट कर सकते हैं या और इसके बारे में और स्टडी करके आपका डिसीज़न ले सकते हैं। और आपको इन्फॉर्मेशन अच्छी लगे तो चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं। Thank you very much for watching my video. Thank you, bye bye.